सर यमुना एक्सप्रेस पर दो बॉडी मिली है क्या है पूरा मामला और क्या तथ्य निकल कर आया है इसमें?
देखिए, जनपद मथुरा में यमुना एक्सप्रेसवे पर आज सुबह थाना नौझील क्षेत्र में माइलस्टोन 74 जो कि नोएडा से आगरा की तरफ जाने वाली जो लेन है, उसके ऊपर एक सूचना मिली कि एक आठ से दस साल के बच्चे का शव वहाँ साइड में पड़ा हुआ है। मौके पर पहुँच के पुलिस द्वारा छानबीन की गई तो बॉडी के फेस के ऊपर चोटों के निशान पाए गए हैं। आसपास के लोगों से शिनाख्त कराने के प्रयास किया गया, परंतु अभी तक आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाई है। बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। इसी प्रकार इससे आगे पाँच किलोमीटर उसी साइड में चलने पर थाना सुरीर क्षेत्र में माइलस्टोन 79 के पास भी एक 10 से 12 साल के बच्चे की डेड बॉडी वहाँ पर कंसर्टिना जो वायर रहती है उसके पास मिली है। इस बॉडी के भी चेहरे पर चोट के निशान हैं। आसपास के लोगों से शिनाख्त कराने पर अभी तक आइडेंटिफिकेशन नहीं हुई है। दोनों ही बॉडीज़ को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। एक डॉक्टर के पैनल और वीडियोग्राफी के माध्यम से पोस्टमार्टम कराने के निर्देश दिए गए हैं और साथ ही साथ पहचान के लिए डीएनए सैंपलिंग के लिए भी सैंपल्स लेने के निर्देश दिए गए हैं। इसके अतिरिक्त जो बॉडीज़ मिली हैं उनकी फ़ोटो व अन्य जो उनके पहचान के चिन्ह हैं उससे संबंधित जानकारी सोशल मीडिया के माध्यम से शेयर की जा रही है। जनपद मथुरा के सभी थानों और आसपास के जिलों के थानों के अतिरिक्त दिल्ली, एनसीआर, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश व अन्य राज्यों में भी ये सूचनाएँ भेजी जा रही हैं। आपके माध्यम से भी मेरी यही सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि किसी के पास इन दोनों बॉडीज़ के संबंध में कोई भी जानकारी हो तो तत्काल मथुरा पुलिस को दिए गए नंबरों पर इन्फॉर्म करें ताकि तलाश होने के बाद इस घटना का सफल अनावरण किया जा सके।
सर अगर बात करें तो दोनों जो शव हैं वो क्या एक ही परिवार के हैं दोनों भाई भाई कुछ इस तरीके की संभावना तो भी कुछ निकल कर आ पाई है क्या?
देखिए, दोनों ही बॉडीज़ को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। पोस्टमार्टम के बाद एक तो मृत्यु का कारण क्लियर होगा, दूसरा डीएनए सैंपलिंग के लिए भी दोनों की बॉडी से सैंपल्स रखे जाएँगे, उनको भी मैच भी कराने की कोशिश की जाएगी। यदि ऐसी कोई जानकारी या ऐसी कोई सूचना सामने आती है तो उसको भी संज्ञान में लेते हुए अग्रिम विवेचना की जाएगी।